Hey guys, welcome back to my another video. आज मैं आपके लिए रिव्यू लेके आया हूँ Royal Enfield Himalayan 450 का, और रिव्यू करने के पीछे सबसे बड़ा रीज़न है himalayan 450 की build quality, टेक्नोलॉजी, उसी के साथ साथ इस बाइक के क्या-क्या इश्यूज हैं। दोस्तों, आपने बहुत सारे वीडियोस, इमेजेस देखी होंगी जहां पर न्यू himalayan 450 का चेजी टूट गया है, कार्बोरेटर लीक कर गया है, सो बेसिकली कूलेंट बाहर आ गया है, इंजन से लीकेज हो रही है, फ्यूल पंप में इशू है, इवन चेन स्प्रॉकेट सेट के नट बोल्ट निकल निकल के गिर रहे हैं। उसी के साथ साथ कुछ भाइयों के तो digital speedometer के अंदर इंफॉर्मेशन गलत आ रही है। सो गियर नंबर 6 पे चल रही है बाइक, बट वो शो कर रही है फिफ्थ। इवन यहाँ तक के डिस्क ब्रेक में भी प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों, इन्हीं सब क्वेश्चंस के आंसर देने आया हूँ about Royal Enfield Himalayan 450। Friends, हम सभी जानते हैं three lakh forty three thousand on road Delhi मिलता है इसका टॉप एंड वेरिएंट। सो इस प्राइस पॉइंट पर himalayan 450 आपको बेटर फीचर ऑफर करती है, performance ऑफर करती है, कंफर्ट ऑफर करती है। अब बात करते हैं कि यार इस बाइक में इतनी प्रॉब्लम होने के बाद भी ये बाइक इतनी सेल की हो रही है। सो फ्रेंड्स, इसका जो प्राइस पॉइंट है ना वो काफ़ी अच्छा है। इसके 4 वेरिएंट आते हैं, base, pass, summit and Henley black. Three lakh twenty nine thousand से स्टार्ट है ये, जहां पर आपको सिर्फ कलर डिफरेंस मिलता है, बाकी आपको सेम बाइक मिल जाती है। इस प्राइस पॉइंट पर एडवेंचर सेगमेंट में मुझे आप बताइए और कौन सी बाइक है जो इस तरह का आपको सर्विस नेटवर्क, इस तरह का प्राइस, इस तरह के performance, इस तरह के फीचर्स ऑफर कर दे। अब बात करते हैं कि भाई ये हमसे 3.5 लाख रुपए ले रहे हैं, बट फिर भी इतनी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। सो फ्रेंड्स, मशीन है, मशीन के अंदर प्रॉब्लम्स डेफिनेटली आते हैं, आते थे, आते रहेंगे। अगर आपको प्रॉब्लम कम करने हैं सो आपको इसका ऑलमोस्ट डबल प्राइस पे करना होगा। इसके पीछे का रीज़न है, सो आपने कहावत सुनी होगी, जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा मिलेगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर आपको build quality, performance की, that means कि कोई मेजर इशू ना आए, कोई मेजर प्रॉब्लम ना आए, तो उसको आपको पैसा देना पड़ेगा। सो अगर हम बात करें सेम कैटेगरी में होंडा एन एक्स 500 की, सो दोनों ऑलमोस्ट सेम कैटेगरी की बाइक हैं। इवन वहाँ पर आपको थोड़ा performance और बेटर मिल जाता है, बट अगर प्राइसिंग की बात करें तो ऑलमोस्ट डबल है। On road Delhi Honda N X 500 मिलता है six lakh seventy thousand rupees. So इस प्राइस पॉइंट पर आपको होंडा एन एक्स 500 मिलता है। डेफिनेटली वहाँ पर आपको इंजीनियरिंग अच्छी मिलेगी, टेक्नोलॉजी अच्छी मिलेगी, build quality अच्छी मिलेगी, because वो होंडा की बाइक है और होंडा की टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग हमेशा से आगे रही है, because Honda एक जापानीज कंपनी। अब बात करें नेक्स्ट ऑप्शन की, सो यहाँ पर K T M Adventure three ninety, three ninety आपको मिलता है three lakh ninety two thousand on road Delhi. Almost आपका 50,000 एक्सपेंसिव है Royal Enfield Himalayan 450 से। उसी के साथ साथ B M W G three ten R three lakh seventy thousand और वहाँ पर आपको एक थ्री हंड्रेड टेन सी सी का इंजन मिलता है, बट वो बी एम डब्ल्यू का है। उसी के साथ साथ अगर हम बेनेली की बात करते हैं, बेनेली टी आर के five hundred two C C के इंजन के साथ आती है। सो बेसिकली 500 C C liquid cooled engine के साथ आती है, जहां पर आपको प्राइस देना होगा six lakh sixty four thousand. So friends, ये कुछ एग्जाम्पल थे, और ये एग्जाम्पल इसलिए नहीं है कि यार देखो ये महंगी बाइक हैं, देखो प्रॉब्लम्स उनमें भी आ सकती हैं। मैं बार बार कह रहा हूँ दोस्तों, मशीन है, मशीन में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। सो हिमालयन को गाली देने से पहले एक बार ज़रूर सोचें कि यार मशीन है। दूसरी बात ये कि यार इस प्राइस पॉइंट पर जो आपको ये performance फीचर्स ऑफर कर रहा है ना, वो और कोई ब्रांड नहीं कर सकता। आप मार्केट एक्सप्लोर कर लीजिए। दोस्तों मैंने बहुत ही बाइक्स देखी हैं। अगर हम बात करें बजट सेगमेंट में, सुजुकी वी स्ट्रॉम काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, two lakh forty eight thousand on road Delhi मिल जाता है, बट वहाँ पर आपको टू फिफ्टी सी सी इंजन मिलता है। सो दोस्तों ये बहुत सारे छोटे-छोटे डिफरेंसेस हैं बाइक्स में जो आपके डिसीजन को लेने में हेल्प करते हैं। किसी को 250 सेगमेंट चाहिए बिकॉज वो डेली ऑफिस जाना है, उसको हाईवे राइड करना है, उसको साल में 2-3 बार ऑफ रोड करना है, जैसे बंदों के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। बट मैं बार बार यही कह रहा हूँ भाई, जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा मिलेगा। सो भाई ब्रांड को गाली देने से पहले, कमियां बताने से पहले एक बार ना यार सोच लिया करो। दोस्तों ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, रॉयल एनफील्ड ने मुझे बोला नहीं है या मुझे पैसा नहीं दिया है कि भाई तू हमारे बारे में ये, ये बात बोल। इवन मैं अभी इतना बड़ा यूट्यूबर भी नहीं हुआ हूँ, ऑलमोस्ट मेरे 14,000 सब्सक्राइबर हैं, बट ये ना मेरे मन की आवाज़ थी जिस हिसाब से मैं लोगों के कमेंट्स रीड करता हूँ, इवन लोगों के जो वीडियोस देखता हूँ, जिस तरीके से इंस्टा रील पे, यूट्यूब पे Royal Enfield Himalayan 450 के बारे में लोग जिस तरह से बोल रहे हैं ना, मुझे वो थोड़ा डाइजेस्ट नहीं होता यार कि थोड़ा सा एक बार ही पीछे मुड़ के देखो क्या आपने पे किया है और उसके बाद आपको क्या मिला है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, एडीवी सेगमेंट में, एडवेंचर सेगमेंट में Royal Enfield Himalayan 450 सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक है। हाल ही में लॉन्च हुई है पिछले साल, उसके बावजूद इसकी जो डिलीवरी है ना 2 मंथ्स की है, 2 मंथ के बाद मिलेगी बुकिंग के बाद। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं बाइक काफ़ी अच्छी है, छोटी मोटी चीज़ें ऊपर नीचे हो जाती हैं, मशीन है, टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं, कभी-कभी होता है बाइक के इश्यूज हो जाते हैं, बाइक में प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, बट इसका मतलब ये नहीं है कि ब्रांड गंदा है या बाइक गंदी है। दोस्तों आपकी क्या राय है comment करके ज़रूर बताएं। और भाई मैं बार-बार कह रहा हूँ, जिन भाइयों को बुरा लगा हो दिल से सॉरी बोल रहा हूँ यार, मेरा इसके पीछे किसी भाई को ठेस पहुँचाने का कोई भी मकसद नहीं था।
ये सिर्फ मेरे मन की बात थी कि यार आप लोगों को पता होना चाहिए कि इस तरीके की चीज़ें मार्केट में एग्जिस्ट करती हैं जो आपसे ऑलमोस्ट डबल प्राइस ले रही हैं और almost same performance same features offer करती हैं। सो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं इस वीडियो में। Thank you, thank you so much.